हेलो बच्चो स्वागत है आपका अपने चैनल SRS Learning में बच्चो ये आपकी हिंदी की कारेपत्रक है कक्षा आपकी क्या है चार और करम संक्या बेटा है हमारी 126 और हमारी दिनाक है 7 दिसंबर 2020 ठीक है बच्चो इसमें क्या है हमारा चैप्टर जो चल रहा है वो चल रहा है थ पाठ संबंदित किरियकला हमारे प्यारे बच्चो कैसे हैं आप आशा है आपने पाठ थप रोटी थप डाल अच्छे से पढ़ लिया होगा आज हम इस पाठ से कुछ नया सीखते हैं जैसे प्रशन वन है हमारा की आईए पाठ में आये कुछ शब्दों पर ध्यान देते है जैसे बच्चा, बिली, थप, अबबा, आदी काहनी में कई ऐसे शब्द हैं जिन में एक जैसे आदे वे पूरे अक्षरों का जुड़े होते हैं उतान के लिए रसी, किस से बनिया रा, चोटा रा, ओ सोरी, आदा रा और बड़ा रा, डिबा, आईए कुछ ऐसे शब्द हम और लिखते हैं जैसे च, च से हम क्या बना सकते हैं कच्चा, ये क्या है आदा चा और बड़ा चा से बनाए कच्चा, ऐसे आदा पा और बड़ा पा से क्या बना सकते हैं आप चपल, ठीक है ऐसे ही आदा ला और बड़ा ला से क्या बन जाएगा आपका बला, जिस से आप ब बच्चों हम दूसरे प्रशन पर के बच्चों और पड़कर बहुत मज़ा आया आया किस प्तिसानों की पूर्ति करतें नाटक में नीरा क्या वनी ती नाटक त्या नाटक ती च्छा उसमें div क्या बन या सितिक होता इमया हवा। चंनु का दंग भी में वेह कैंने को दूनुशमिंब रहा है कि छीके कंडी से धार या गता हुआ तरत हुआ है आप मैं भी में फालता है कर छीके तुमुदक्तिन स्वाथ यसका पाँधा है टाग नूनुशर द्रूम०क्त। और हमारा जो फूर्थ है वो क्या घर में खाने का समान कौन लाया था वो लाई थी मुन्नी ठीक है वो कौन लाई थी मुन्नी तो आप इसमें क्या लिख देंगे मुन्नी जो घर का समान था वो लाई थी मुन्नी तो हमने क्या है यह पूरा भर ली अब हम चलते हैं अपने जूस आप क्या है ठंडा पीते हैं हमने यहाँ पे जूस लिख दिया फिर है लसी लसी भी क्या है हम ठंडी पीते हैं इसके बाद रोटी रोटी तो बटा आप क्या है गरम खानी परसंद करते हैं आइस क्रीम आइस क्रीम क्या है हम ठंडी खानी परसंद करते हैं आइस क्रीम पकोड़े पकोड़े तो हम गरम खाते हैं जिसमें से क्या दुमा निकलता है खुंदी खाते हैं इसके बाद चावल हो गए गरम और बच्चे खिचडी, ठीक है यहाँ पर हम एक और लिख देंगे हम क्या, खिचडी, यह भी क्या है हम, बिल्कुल गरम गरम खाने पसंद करते हैं, तो गरम क्या खाने पसंद करते हैं, हलवा, खिचडी, रोटी, पकोड़ा, पकोड़े, चावल, और ठंडी, जूस, लस्च हमारा फूर्थ कोशन है कि पार्ट में मुन्नी घर से क्या क्या लाई थी वो आटा लाई थी घी लाई थी और दाल लाई थी दही लाई थी साग लाई थी चीनी लाई थी और कया है मखन लाई थी ठीक है तो यह हम लिख देंगे कि वो मुन्नी क्या कर लाई थी आटा घी डाल दही साग चीनी मकर तो बच्च ये आप यहां से देख लख ले बच्चों आपने पार्ट में खाने की चीज़ों के बारे में पड़ा क्या आप नीचे बने चित्रों में से पत्तेदार सबजियों को पहचान कर उनके नाम लिख सकते हैं लिख सकते हैं ये क्या है आपका बेटा ये आपका है धनिया तो आप क्या लिख देंगे ये है क्या है धनिया हरा धनिया जैसे बोलते हैं ये वो है ठीक है ये क्या है आपका मेथी ये क्या है आपकी मेथी और ये क्या है आपका पोधीना तो हमने देखके लिख दिया पैचान लिया आपको भी पैचान होगा बच्चो नहीं होगी तो अब हो गई होगी ती क्या ये क्या है धनिया मेथी पोधीना अच्छा अब बच्चों आपका प्रशन है कि थप रोटी थप दाल एक नाटक है नाटक करते समय हाव भाव और समवात पर ध्यान देना अत्यावशक है अपनी कलपना से दिये गए चितर के पात्रों के बीच हो रही बाचीत को समवात के रूप में हमें लिखना है जैसे यह क्या है आपका ये कोई बच्चा है तीक है ये इसको दे रहा है ये कुछ बोर्य उठा रहा है ये कुछ बच्चा ये कुछ मच्री पकड़ने काम कर रहा है तो हमें ये एक आपकी लिए मैंने ये बना के रखा अलग link निए इसके पात्र है ठीक है तो पिंकी जो है लड़की जो दुखाई थी आपको भाईया से पूछती कि भाईया ये तुम क्या कर रहे हो तो पंकच ठीक है जो पंकच कौन है ये वाला ठीक है ये क्या है आपकी पिंकी है पहले मैं नाम लिख देती हूँ ये पिंकी है ये आपका ये जो भाया है उसका ठीक है पंकर जिसका नाम था ये राहूल है ठीक है ये क्या है दादा जी है ये ठीक है अब क्या है हम पढ़ते है पिंकी क्या पूछते है भाया ये तुम क्य पंकच कहता है मैं चुडियां को खाना दे रहा हूं फिर गंगा दादा जी जो लड़की है एक उस पर बैठी वी है पेड़ पे दादा जी आप मुझे मचली पकड़ना सिखा दो यहां पर सिखा दीजिए दादा जी बेटा तुम यह अभी नहीं कर पाऊगे तुम अभी छो सब्सक्राइब है ठीक है तो बच्चों को पर्शन 6 में उनके द्वार लिखते हैं समवादों को बोल कर सुनाने के लिए प्रेडित कीजिए आप क्या है इसको लिख भी सकते हो और सुना भी सकते हैं यहां पर हमें क्या लिखा है कि बातचीत हो रही को समवाद के रूप में लिखी आपको क सकते हैं या आप अपने या दिग में और सब्सक्राइब करते रहें सबनाव पूर बायं बच्चों